नमस्कार, din bhar ki badi खबरों में आपका स्वागत है। मैं हूं परवीन शेख। इस बुलेटिन की बड़ी खबरों पर चर्चा से पहले आइए देखते हैं सुर्खियां। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का विदाई समारोह कार्यक्रम में पीएम मोदी, उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू रहे मौजूद। कोविंद बोले, पूरी क्षमता के साथ कर्तव्यों को निभाया। राष्ट्रीय ध्वज फहराने के सरकार ने बदले नियम, अब रात को भी फहरा सकते हैं तिरंगा। पहले सूर्यास्त के बाद तिरंगा फहराने पर थी रोक। यूपी bjp में जारी हलचल, आज भी दिल्ली में मौजूद रहे सीएम योगी आदित्यनाथ और डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य और ब्रजेश पाठक। मंत्रियों के पत्र वायरल होने के बाद मचा है बवाल। शिंदे के सीएम बनने से खुश नहीं है महाराष्ट्र bjp, प्रदेश अध्यक्ष चंद्रकांत पाटिल का आया बयान, बोले दिल पर पत्थर रखकर बनाया मुख्यमंत्री ताकि स्थिर रहे सरकार। यूपी में जारी की गई नई बिजली दरें, बिजली दरों में की गई करीब दस फीसदी की कमी, सरकार ने सात रुपए का स्लैब किया खत्म। तो ये थी सुर्खियां, आइए अब बढ़ते हैं आगे। तो आज की सबसे बड़ी खबर जुड़ी है चाचा शिवपाल यादव को सपा से विदा करने की अखिलेश की तैयारी की। सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने आखिरकार लंबी नोकझोंक के बाद चाचा शिवपाल से किनारा करने का मन बना लिया है। चाचा के साथ साथ सहयोगी ओपी राजभर से गठबंधन खत्म कर लिया है। अब तलाक के बाद किससे गठजोड़ करने जा रहे हैं ओपी राजभर और अब क्या होगा शिवपाल यादव का, इस खबर पर करेंगे विस्तार से चर्चा। वहीं बात होगी पश्चिम बंगाल की राजनीति में आए भूचाल की, कैसे ईडी के सामने mamata banerjee के तेवर पड़े नर्म। साथ ही चर्चा करेंगे केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी पर लटकती इस्तीफे की तलवार की। बात होगी सीजेआई के बयान की। इसके अलावा और भी कई बड़ी खबरों से हम आपको करवाएंगे रूबरू। तो बढ़ते हैं आगे अपनी बड़ी खबर की ओर। तो दोस्तों, दो हज़ार बाईस यूपी विधानसभा चुनाव के नतीजों के बाद से ही सपा प्रमुख अखिलेश यादव और चाचा शिवपाल के बीच रिश्तों में मनमुटाव आ गया था और इसके बाद लगातार रिश्ते खराब होते चले गए। अब दोनों की ये नाराजगी जग जाहिर हो चुकी है। एक तरफ अखिलेश ने पार्टी बैठकों में शिवपाल यादव को बुलाना बंद कर दिया है, तो दूसरी तरफ शिवपाल भी अखिलेश को घेरने का कोई मौका नहीं छोड़ रहे हैं। इसी जद्दोजहद के बीच अखिलेश ने अब एक बड़ा कदम उठाते हुए चाचा की सपा से विदाई कर दी है। दो हज़ार बाईस विधानसभा चुनाव में अखिलेश ने नई रणनीति के तहत छोटे छोटे दलों से गठबंधन किया था। हालांकि परिणाम उनके पक्ष में नहीं आए, लेकिन चुनाव के बाद से ही अखिलेश और गठबंधन सहयोगियों के बीच के रिश्ते खराब होते जा रहे हैं। खासकर शिवपाल यादव और ओम प्रकाश राजभर के साथ ये संबंध ज्यादा खराब होते चले गए और अब तो अखिलेश यादव ने चाचा शिवपाल से नया रास्ता चुनने को भी कह दिया है। दरअसल सपा के ट्विटर हैंडल पर एक चिट्ठी पोस्ट की गई है, जिसमें कहा गया है कि शिवपाल कहीं भी जाने के लिए स्वतंत्र हैं।
पार्टी ने लिखा, माननीय शिवपाल सिंह यादव जी, अगर आपको लगता है कि कहीं ज्यादा सम्मान मिलेगा तो आप वहां जाने के लिए स्वतंत्र हैं। सिर्फ शिवपाल ही नहीं, समाजवादी पार्टी ने सुभाषपा प्रमुख ओम प्रकाश राजभर को भी ऐसी ही चिट्ठी भेजी है, जिसमें उन्होंने राजभर पर bjp का सहयोग करने का आरोप लगाते हुए गठबंधन तोड़ने के संकेत दिए हैं। सपा की तरफ से राजभर को भेजे गए पत्र में लिखा गया है, ओम प्रकाश राजभर जी, समाजवादी पार्टी लगातार भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ लड़ रही है। आपका भारतीय जनता पार्टी के साथ गठजोड़ है और लगातार भारतीय जनता पार्टी को मजबूत करने के लिए काम कर रहे हैं। अगर आपको लगता है कि कहीं ज्यादा सम्मान मिलेगा तो वहां जाने के लिए आप स्वतंत्र हैं। और अब सपा के इस खत पर राजभर का भी बयान सामने आ गया है। राजभर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा है, समाजवादी पार्टी की ओर से तलाक का पैगाम आ गया है। मैं अखिलेश का तलाक कबूल करता हूं और मैं किसी का गुलाम नहीं। अब मैं सबसे पहले बीएसपी के साथ गठबंधन की कोशिश करूंगा। राजभर ने तो साफ कर दिया है कि उनके रास्ते सपा से अलग हो गए हैं, लेकिन शिवपाल यादव की ओर से अभी तक ये साफ नहीं हुआ है कि सपा से अलग होने के बाद वो कौन सा रास्ता चुनेंगे। चाचा की विदाई के साथ ही सहयोगी ओपी राजभर से भी अखिलेश ने रिश्ता तोड़ लिया है। इधर पश्चिम बंगाल की राजनीति में भी भूचाल आ गया है। ईडी ने शिक्षक भर्ती घोटाला मामले में पश्चिम बंगाल के मंत्री पार्थ चटर्जी को आज गिरफ्तार कर लिया है। शुक्रवार को रात भर पूछताछ करने के बाद आज सुबह पार्थ को गिरफ्तार कर लिया गया। ईडी को चटर्जी की करीबी अर्पिता मुखर्जी के दक्षिण कोलकाता के घर से बीस करोड़ रुपए नकद मिले। शिक्षक भर्ती घोटाले के वक्त पार्थ चटर्जी राज्य के शिक्षा मंत्री थे। ईडी की ये कार्रवाई सीएम mamata banerjee के लिए बड़ा झटका माना जा रहा है। पश्चिम बंगाल के मंत्री और तृणमूल कांग्रेस के महासचिव पार्थ चटर्जी को ईडी ने शिक्षक भर्ती घोटाले में करीब छब्बीस घंटे की पूछताछ के बाद गिरफ्तार कर लिया है। शुक्रवार को उनकी करीबी अर्पिता मुखर्जी के घर से जांच एजेंसी को बीस करोड़ रुपए कैश मिले थे। शिक्षक भर्ती घोटाले की जांच के सिलसिले में सत्ता पर काबिज तृणमूल कांग्रेस के दो मंत्रियों समेत करीब एक दर्जन लोगों के घरों पर शुक्रवार को एक साथ छापेमारी की गई थी। ईडी के अधिकारी शुक्रवार सुबह पार्थ चटर्जी के घर पहुंचे थे और उनसे जांच के सिलसिले में पूछताछ की गई थी। कलकत्ता हाईकोर्ट की एक पीठ ने सरकारी सहायता प्राप्त स्कूलों में शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया की सीबीआई जांच का आदेश दिया था। ईडी सरकारी सहायता प्राप्त स्कूलों के लिए शिक्षकों और गैर शिक्षक कर्मचारियों की भर्ती में मनी लॉन्ड्रिंग की जांच कर रहा है। ईडी के मुताबिक अर्पिता मुखर्जी पश्चिम बंगाल सरकार में मंत्री पार्थ चटर्जी की क्लोज एसोसिएट हैं। शुभेंदु अधिकारी ने जो तस्वीरें शेयर की हैं, उनसे साफ पता चलता है कि दक्षिण कोलकाता की मशहूर दुर्गा पूजा से अर्पिता मुखर्जी का लगाव है। दुर्गा पूजा कमेटी के विज्ञापनों में अर्पिता मुखर्जी का चेहरा आगे रहा है। खबरों के मुताबिक अर्पिता मुखर्जी बंगाली, उड़िया और तमिल फिल्मों में काम कर चुकी हैं।
ऐसा माना जा रहा है कि दुर्गा पूजा कमेटी के जरिए ही पार्थ से अर्पिता की मुलाकात हुई थी। वहीं टी एम सी ने इससे साफ इनकार कर दिया है कि अर्पिता मुखर्जी का पार्टी से कोई लेना देना है। पार्थ चटर्जी की गिरफ्तारी के बाद बंगाल की सियासत में उबाल आ गया है। सी एम mamata banerjee से लेकर टी एम सी के कई मंत्रियों ने इसे bjp की साजिश बताया है। पार्थ चटर्जी के करीबी के घर से बीस करोड़ कैश मिलने पर bjp ने बंगाल सरकार पर तंज कसा है। bjp ने कहा है कि ये तो अभी ट्रेलर है, पिक्चर अभी बाकी है। खबरों के मुताबिक अभी ईडी पार्थ के कई और ठिकानों पर छापेमारी कर सकती है और इस घोटाले की आंच कई मंत्रियों को अपनी जद में ले सकती है। अब देखना होगा कि ईडी की इस कार्रवाई पर ममता दीदी क्या एक्शन लेती हैं। mamata banerjee लगातार मोदी सरकार पर एजेंसियों के गलत इस्तेमाल का आरोप लगाती रही हैं। अब ईडी की इस कार्रवाई ने ममता के तेवरों को नर्म कर दिया है। इधर bjp को भी बड़ा झटका लगा है। bjp अक्सर कांग्रेस के नेताओं पर घोटाले का आरोप लगाती है, उनके खिलाफ ईडी से लेकर सी बी आई की जांच बैठाती है। लेकिन अब कांग्रेस ने मोदी सरकार में मंत्री स्मृति ईरानी पर गंभीर आरोप लगाए हैं। विपक्षी पार्टी ने स्मृति ईरानी के खिलाफ हल्ला बोलते हुए उनसे इस्तीफे की मांग कर डाली है। नेशनल हेराल्ड मामले में rahul gandhi और सोनिया गांधी से ईडी की पूछताछ को लेकर bjp लगातार कांग्रेस पर हमलावर है, लेकिन अब विपक्षी पार्टी ने सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। कांग्रेस के निशाने पर केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी आ गई हैं। पार्टी ने उन पर गंभीर आरोप लगाते हुए पी एम से कहा कि वो तुरंत स्मृति ईरानी का इस्तीफा लें। दरअसल कांग्रेस नेताओं का कहना है कि स्मृति ईरानी की बेटी को बार का लाइसेंस फर्जी तरीके से दिया गया है, जिसकी जांच होनी चाहिए। कांग्रेस नेता जयराम रमेश ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि हम मांग करते हैं कि पी एम तुरंत स्मृति ईरानी का इस्तीफा लें। पूरे दस्तावेज हैं जिन्हें आर टी आई से लिया गया है। स्मृति ईरानी से जवाब चाहते हैं कि जिस आबकारी आयुक्त ने रेस्टोरेंट को नोटिस दिया उसके ट्रांसफर की तैयारी हो गई है। क्या ईरानी जी ये आपकी अनुमति के बिना हो रहा है? ये धांधली कैसे शुरू हुई? सत्ता बल का प्रभाव फर्जीवाड़े को छिपाने के लिए चल रहा है। हम संसद में ये मुद्दा उठाएंगे। साथ ही उन्होंने मांग की है कि महिला आर टी आई एक्टिविस्ट को सुरक्षा मिले। कांग्रेस नेता ने स्मृति ईरानी पर हमला बोलते हुए कहा कि ये कोई तूतू मेमे का सवाल नहीं है। स्मृति ईरानी हमेशा सोनिया जी, राहुल जी के बारे में बोलती रहती है, लेकिन वो तो आधारहीन होता है। हम कागजात के आधार पर बोल रहे हैं। कांग्रेस के आरोपों पर स्मृति ईरानी ने सफाई देते हुए कहा कि मेरी अट्ठारह साल की लड़की राजनीति से दूर है, वो कोई बार नहीं चलाती है, वो कॉलेज में पढ़ाई करती है। मैं जयराम रमेश से पूछना चाहती हूँ कि क्या आर टी आई की उस एप्लीकेशन में मेरी बेटी का नाम है? कहा गया है कि मुझसे इस आरोप पर जवाब मांगा जाए। मैं जवाब मांगूंगी और कोर्ट के जरिए मांगूंगी। अब देखना है कि किसके दावे में कितनी सच्चाई है। स्मृति ईरानी अब कोर्ट का रुख करने की धमकी दे रही हैं, तो पवन खेड़ा सवाल कर रहे हैं कि एक बार को अखबार से क्यों दिक्कत हो रही है। इन सब के बीच chief justice N V Ramana ने आज की पत्रकारिता पर ही सवाल खड़े कर दिए हैं। चीफ जस्टिस अक्सर ही अपने बेबाक अंदाज और हर मुद्दे पर अपनी राय खुलकर रखने के लिए सुर्खियों में बने रहते हैं। ऐसे में अब उन्होंने मीडिया की कार्यशैली और जजों की सुरक्षा पर चिंता जाहिर की है। तो क्या कुछ बोले सी जे आई, देखिए इस रिपोर्ट में।
देश के लोकतंत्र को बचाने में मीडिया बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, लेकिन आज के समय में मीडिया दिशाहीन होता जा रहा है और खासकर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की स्थिति कुछ ज्यादा ही खराब होती जा रही है। ये कहना है देश के chief justice N V Ramana का। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की कार्यशैली पर सवाल उठाते हुए सी जे आई ने मामलों में मीडिया ट्रायल पर भी सवाल उठाए। उन्होंने कहा कि मीडिया कंगारू कोर्ट लगा लेता है, ऐसे में अनुभवी जजों को भी फैसला लेने में मुश्किल आती है। उन्होंने कहा कि प्रिंट मीडिया में अभी भी जवाबदेही है, लेकिन इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की कोई जिम्मेदारी नहीं दिखती है। न्याय देने से जुड़े मुद्दों पर गलत सूचना और एजेंडा चलाने वाली बहस लोकतंत्र की सेहत के लिए हानिकारक साबित हो रही है। इसके साथ ही चीफ जस्टिस ने nupur sharma केस पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि जजों के खिलाफ सोशल मीडिया में कैंपेन चल रहा है। मीडिया के प्रति अपनी नाराजगी जाहिर करते हुए उन्होंने कहा कि मीडिया बिना जांच परखे कंगारू कोर्ट चला रहा है। कृपया अपनी आवाज की शक्ति का उपयोग लोगों को शिक्षित करने और राष्ट्र को ऊर्जावान बनाने के लिए करें। वहीं सी जे आई ने जजों की सुरक्षा को लेकर भी चिंता जाहिर की। उन्होंने कहा कि अगर हमें एक जीवंत लोकतंत्र की जरूरत है तो हमें न्यायपालिका को मजबूत करने और न्यायाधीशों को सशक्त बनाने की जरूरत है। इन दिनों हम न्यायाधीशों पर शारीरिक हमलों की संख्या बढ़ रही है, जो चिंताजनक है। पुलिस और राजनेताओं को रिटायरमेंट के बाद भी सुरक्षा दी जाती है, इसी तरह जजों को भी सुरक्षा दी जानी चाहिए। बता दें कि सी जे आई का कार्यकाल छब्बीस जुलाई को खत्म होने वाला है।
सी जे आई के इस बयान से इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की असल तस्वीर सामने आई है, लेकिन सी जे आई के बयान से क्या हालात सही हो जाएंगे? बयान तो rahul gandhi के भी सामने आ रहे हैं, जो मोदी सरकार की मुश्किलें बढ़ा रहे हैं। राहुल के सवालों से मोदी सरकार संसद में भी बसती नजर आ रही है। तो अब क्या कहा है rahul gandhi ने, देखते हैं इस रिपोर्ट में।
कोरोना काल के दौरान न जाने कितनों ने देश की लचर स्वास्थ्य व्यवस्था के चलते अपनों को खो दिया, लेकिन कहीं कोई डेटा उपलब्ध नहीं है और ना ही सरकार ये मानना चाहती है कि ऑक्सीजन की कमी के चलते किसी की जान गई, जबकि देश के अलग अलग हिस्सों से न जाने कितनी दिल दहला देने वाली तस्वीरें आई थी। इतना ही नहीं, आंदोलन के दौरान भी कितने ही किसानों की जान चली गई थी। विपक्ष ने जिनके मुआवजे की मांग की थी, लेकिन सरकार ये सच मानने को तैयार ही नहीं है और ना कहीं कोई डेटा है जो सरकार को सच्चाई दिखा सके, क्योंकि सारा डेटा गायब ही कर दिया गया है। ये सभी आरोप लगाए हैं कांग्रेस सांसद rahul gandhi ने, जो लंबे समय से इन सभी मुद्दों पर सरकार को घेर रहे हैं। हालांकि उनकी सुनवाई नहीं हो रही है, क्योंकि सरकार तो सब चंगासी का राग अलाप रही है। ऐसे में अब rahul gandhi ने ट्वीट कर दोबारा सरकार की आंखें खोलने की कोशिश की है। साथ ही सरकार को घेरते हुए एक वीडियो पोस्ट किया है। rahul gandhi ने पोस्ट किया, कोई डेटा उपलब्ध नहीं, एन डी ए सरकार चाहती है कि आप विश्वास करें। ऑक्सीजन की कमी से किसी की जान नहीं गई, विरोध में कोई किसान नहीं मरा, कोई भी प्रवासी पैदल नहीं मरा, किसी की मॉब लीचिंग नहीं की गई, किसी पत्रकार को गिरफ्तार नहीं किया गया है, कोई डेटा नहीं, कोई जवाब नहीं, कोई जवाबदेही नहीं। यानी rahul gandhi का आरोप है कि सरकार ने ये सारा डेटा डिलीट कर दिया है, जिससे सरकार पर आप साक्ष्यों के आधार पर कोई आरोप न लगा सकें।
क्योंकि ये सरकार आलोचना पसंद नहीं करती, ना ही कोई जवाब देना पसंद करती है। हालांकि ये पहला मौका नहीं है जब राहुल ने मोदी सरकार को घेरा हो। इससे पहले बीते दिन रेलवे के सीनियर सिटीजन को टिकट में दी जाने वाली छूट से इनकार करने को लेकर भी rahul gandhi ने सरकार को घेरा था। अब rahul gandhi तो लगातार जनता की आवाज उठा रहे हैं, लेकिन सरकार कब सुनेगी, ये बड़ा सवाल है।
जनता महंगाई से बेहाल है। राहुल जनता से जुड़े मुद्दों पर ही पीएम मोदी से जवाब मांग रहे हैं। वहीं एक सवाल संजय राउत ने भी उठाया है। महाराष्ट्र की सत्ता पर bjp और शिंदे का कब्जा है, लेकिन अब शिंदे गुट उद्धव से शिवसेना को भी छीन लेना चाहता है। लेकिन उद्धव ठाकरे ये पहले ही साफ कर चुके हैं कि असली शिवसेना मेरे पास है और मेरे पास ही रहेगी। लेकिन अब ये लड़ाई चुनाव आयोग तक पहुंच चुकी है।
महाराष्ट्र का सियासी घमासान थमने का नाम नहीं ले रहा है। महाराष्ट्र की राजनीति में अब शिवसेना पर कब्जे की जंग छिड़ चुकी है और इस जंग में एक तरफ हैं उद्धव ठाकरे तो दूसरी तरफ हैं शिवसेना से अलग हुए एकनाथ शिंदे। शिवसेना पर दावेदारी और असली नकली को लेकर एकनाथ शिंदे और उद्धव ठाकरे के बीच खींचतान जारी है। राज्य में असली शिवसेना को लेकर लड़ाई चुनाव आयोग तक पहुंच गई है। इस बीच चुनाव आयोग ने उद्धव ठाकरे और एकनाथ शिंदे दोनों गुट को शिवसेना में बहुमत साबित करने के लिए दस्तावेजी सबूत पेश करने के लिए कहा है। चुनाव आयोग ने एकनाथ शिंदे गुट और उद्धव ठाकरे गुट को आठ अगस्त को दोपहर एक बजे तक जवाब देने का वक्त दिया है। इसको लेकर शिवसेना सांसद संजय राउत ने मोदी सरकार पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि बाला साहेब ने छप्पन साल पहले हिंदुत्व को ध्यान में रखकर शिवसेना की स्थापना की थी। अब चुनाव आयोग इस पर सवाल उठा रहा है। ये महाराष्ट्र के लोगों के लिए बेहद शॉकिंग है। संजय राउत की ये प्रतिक्रिया चुनाव आयोग के उस आदेश के बाद आई है जिसमें उन्होंने शिंदे और उद्धव ठाकरे गुट से शिवसेना में नेताओं की मेजोरिटी साबित करने से जुड़े कागजात मांगे हैं। संजय राउत ने कहा कि आज उद्धव ठाकरे ही शिवसेना के एकमात्र नेता हैं। उन्होंने कहा कि दिल्ली हमारी पार्टी को बर्बाद करना चाहती है। इससे पहले शिंदे गुट ने चुनाव आयोग को खत लिखकर शिवसेना का चुनाव चिन्ह धनुष बाण खुद को दिए जाने की मांग की थी। इसके पीछे उन्होंने लोकसभा और महाराष्ट्र विधानसभा में मौजूद अपनी संख्या को आधार बनाया है। वहीं शिंदे ने संजय राउत के बयान पर पलटवार किया है। शिंदे ने कहा है कि बहुमत मेरे पास है, हमारे साथ पचास विधायक हैं और शिवसेना के दो तिहाई से ज्यादा सांसद भी हमारे साथ हैं।
बुलेटिन के आखिर में बात गैस सिलेंडर पर खत्म हुई सब्सिडी की। रसोई गैस सिलेंडर पर मिलने वाली सब्सिडी को सरकार धीरे धीरे खत्म कर रही है। सब्सिडी बंद करके सरकार ने अपने खजाने में करोड़ों रुपए जमा किए हैं, जबकि जनता की जेब को खाली किया है। आंकड़े बताते हैं कि किस तरह से सरकार ने लोगों के साथ खेला किया है, अपने वादों को झूठ साबित किया है और कैसे हुई सरकार की मोटी कमाई, देखते हैं इस रिपोर्ट में।
जब से देश में मोदी सरकार आई है तब से ही देश की जी डी पी में गिरावट आ रही है। केंद्र का खजाना खाली हो रहा है, जिसकी भरपाई के लिए अब मोदी सरकार जनता की ही जेब काट रही है। जहां कई योजनाओं को बंद कर दिया गया तो वहीं रसोई गैस सिलेंडर पर मिलने वाली सब्सिडी को भी खत्म कर दिया। इस फैसले से सरकार ने करोड़ों की कमाई की है। आंकड़े बताते हैं कि दो हज़ार बीस इक्कीस में केंद्र सरकार ने एल पी जी सब्सिडी के रूप में ग्यारह हजार आठ सौ छियानवे करोड़ रुपए खर्च किए थे। वहीं दो हज़ार इक्कीस बाईस में यह खर्च घटकर महज दो सौ बयालीस करोड़ रुपए रह गया है।
इस तरह सब्सिडी को खत्म कर सरकार ने सिर्फ एक वित्त वर्ष में ही ग्यारह हजार छह सौ चौवन करोड़ रुपए बचा लिए। पेट्रोलियम मंत्रालय के अनुसार वित्त वर्ष दो हज़ार सत्रह अठारह में एल पी जी सब्सिडी पर तेईस हजार चार सौ चौसठ करोड़ रुपए खर्च हुए थे, तो वित्त वर्ष दो हज़ार अठारह उन्नीस में सैंतीस हजार दो सौ नौ करोड़ रुपए पहुंच गए। इसके बाद सरकार ने लोगों से सब्सिडी छोड़ने की अपील की और करोड़ों ग्राहकों ने इस अपील पर सब्सिडी छोड़ दी, जिससे वित्त वर्ष दो हज़ार उन्नीस बीस में सरकार का खर्च घटकर चौबीस हजार एक सौ बहत्तर करोड़ पर आ गया। दो हज़ार बीस इक्कीस में इसमें करीब पचास प्रतिशत से ज्यादा की गिरावट आई और सब्सिडी का खर्च घटकर ग्यारह हजार आठ सौ छियानवे करोड़ रह गया। इसके बाद दो हज़ार इक्कीस बाईस में ये खर्च घटकर महज दो सौ बयालीस करोड़ रुपए रह गया है और ये सब्सिडी भी सरकार ने उज्ज्वला योजना का लाभ उठाने वाले लोगों को दी है। अब सब्सिडी बचाकर सरकार ने खुद तो मोटी कमाई कर ली, लेकिन जनता पर महंगाई का बोझ बढ़ा दिया। सिलेंडर की कीमतों पर नजर डालें तो दिल्ली में तेईस जुलाई दो हज़ार इक्कीस को घरेलू गैस सिलेंडर की कीमत आठ सौ चौंतीस रुपये पचास पैसे थी, जो अब एक हजार तिरपन रुपए पर पहुंच गई है। यानी बीते एक साल में घरेलू गैस सिलेंडर की कीमत दो सौ अट्ठारह रुपये पचास पैसे बढ़ी है। इस पर मिलने वाली सब्सिडी भी खत्म कर दी गई है। यानी साफ है कि अपनी जेब भरने के लिए सरकार लोगों को नुकसान पहुंचा रही है।
तो आज इस बुलेटिन में बस इतना ही। देखते रहिए db live. नमस्कार।